नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चनल सेविल इंग नोलेज बैराम लखन यादों में आज आप इस वीडियो में देखेंगे 48 मिटर पी एसी बॉक्स गडर का डेक स्लेब का रेनफोर्समेंट प्लेसिंग जिसका लेन्थ है 48 मिटर और ये विथ है 12 मिटर का इस वीडियो में आपको साइट पर इंफोर्समेंट प्लेसिंग किया गया है उसका मैं आपको डेटेल दिखाऊंगा विथ ड्रॉइंग के साथ बी बी एस इसके पहले दोस्तों मैंने एक सेशन किया था पिछले वीडियो म जिसमें मैंने दिखाया था ये 48 मिटर बॉक्स गडर का सोफिट सलेब का वेब वाल का बिलिस्टर ब्लोक और डेविएटर ब्लोक सबका डिटेल उसमें दिखाया था अगर आप उस वीडियो को देखेंगे तो बोटम का आपका सारा कंसेप्ट किलियर हो जाएगा उसके ब तो इसका जो स्टेजिंग एरेजमेंट है कैसे इसका बोटम से लेकर के सलेब टेंटी लिवर पर्डशन सोफिट सलेब का सारा स्टेजिंग कैसे किया गया है सारा डेटेल आपको मिल जाएगा और दोस्तो वो देख रहे हैं सलेब जो 90 मिटर का है वाइड़ेट सलेब है आ आपको देखने से सारा कंसेप्ट किलियर हो जाएगा तो चली दोस्तो अब स्टार्ट करते हैं डेक सलेब का रेनफोर्समेंट प्लेसिंग विथ ड्रोइंग के साथ सबसे पहले जो यह रेनफोर्समेंट प्लेसिंग किया जाता है इसको कैसे बनाते हैं उसको मैं सबसे पह बीवीएस बनाते समय तीन चीजे आपको ध्यान देना है पहला डाइमेंशनल डिटेल ड्रोइंग में आपको दिया हुआ होना चाहिए उसका प्लान एलिवेशन एन क्रोस सेक्षन जिसकी मदद से आप इसका डाइमेंशन अच्छे से रिड कर सकते हैं उसके साथ साथ रिनफ देखना आता है तो आप इजली बीवीएस बना सकते हैं किसी भी स्टक्चर का अब मैं आपको ड्रोइंग में दिखाता हूं इस सारी चीजे दोस्तों ये ड्रोइंग में दिया हुआ है टॉप प्लान ओफ डेक स्लेब टॉप प्लान में क्या दिया हुआ है इसका जो का डिटेल दिया हुआ है इसमें जो ड्रेनेस बोट है इसका जो सेंटर सेंच्छे को मीडिल में पांच मिटर का है और अच जो डाइफ्राम से पहला जो ड्रेनेस पोर्ट है उसका लेंथ 15 सथ दिया हुआ है ये हो गया इसका टॉप प्लान अब इसको यहां से सेंटर से एक सेक्षन ए ए कटिंग किया है जिसका आप देख सकते हैं सेक्षनल एलिवेशन एलिवेशन से हमको इसका सभी डिटेल मालूम चल रहा है देख रहे हैं हाइट इसका जो हाइट है बॉक्स गडर का दो मिटर आट सो पचास है इसमें लेंथ भी सो किया हुआ है उसी तरह से अब देखेंगे हम इसके जो सेक्षन सी सी जो एंडाइफ्राम का उसका सेक्षन किया गया है और सेक्षन डिडी जो मिडिल में डेवियेटर ब्लोक के साथ इसका सेक्षन कटिंग किया गया है और सलेब में आप देख स रहे हैं यहाँ पर यह डिटेल सभी आप देख सकते हैं यह हो गया क्रॉस सेक्षन एट सपोर्ट सी सी यह हो गया क्रॉस सेक्षन एट इस तरह से यह पूरा section दिया हुआ है यह section EE है उसमें कैसे shape रहेगा क्या dimensions है उस तरह से यह पूरा दिया रहता है अब हमें आपको दिखा रहा हूं इसका जो reinforcement schedule है उसको दोस्तों मैंने आपको dimensional detail में plan section और elevation दिखाया उसी तरह से होता है reinforcement schedule में reinforcement detail drawing में plan जो यहां पे दिया हुआ है half plan of bottom box और half plan of top box यह पुरा reinforcement detail का plan हो गया इसमें कौन सा बार मार्क किस direction में जा रहा है वो मालूम चलता है यहां से उसके बाद से दोस्तों इसमें जो sectional elevation है यह उसका detail reinforcement drawing आप देख सकते हैं यह है इसका जो किस length में और किस direction में जा रहा है और इसमें जो section 11 से 22 22 से 33 यह सारा detail मालूम चलता है और यह जो cross section at mid span में baby है वो दिखाया हुआ है इस सारे reinforcement detail drawing और section से हम को इसका reinforcement कहां से क्या जा रहा है सब मालूम पड़ता है इसके साथ साथ में आप यह reinforcement schedule देख सकते है डेवेटर ब्लॉक बलिस्टर ब्लॉक इसका सरा detail मैंने already वीडियो बनाया हुआ है और यह हो गया reinforcement detail सब end diaphragm का यह opening है window का अब यह reinforcement schedule दिया हुआ जि इसमें बार मारक नमबर वन जो है 16 का डाया है 1500 का spacing और यह deck top बार है इसको मैं आपको इसके plan और cross section दोनों में दिखाता हूँ दोस्तों यह reinforcement detail का plan में बार मारक नमबर वन आप देख सकते हैं यह है यह reinforcement ऐसे आ रहा है जो कि crash barrier के face तक जा रहा है यहां से लेकर के और यह यह हां तक यहां से यह symmetrical हो जाएगा और यह कहां तक किस length तक जा रहा है यह पूरे end face से end face तक यह पूरा reinforcement जा रहा है जो कि यह बार मारक नमबर वन सो किया हुआ है अब इसको हम आपको side पे दिखा रहा है deck slab का reinforcement placing complete हो चुका है दोस्तों जिसमें आप देख सकते हैं यह deck top bar है बार मारक नमबर वन जिसका spacing 1500 mm का है और यह 12 meter के width जो crash barrier है दोनों side में वहां तक जा रहा है उसमें से 40-40 mm कभर मानस करके और L है as per drawing के अनुसार वहां पे 80 mm आ रहा है 8 mm L दोनों side में हमने रखा है उसके बाद यह जुन number of placing है number of placing यह 48 meter के direction में जा रहा है यह पूरा point किलियर हो गया उसके बाद से बार मारक नमबर 1A extra deck top bar है यह कहां placing होगा प्लान में दिखा रखा है यह 1A जो यह end diaphragm है उसके width में placing होगा और number of placing कहां तक होगा यह जो slow person है cantilever person का वहां तक यह placing होगा इसके जो cross section at DD है उसमें देख सकते हैं यहां पे one भी placing हो रहा है और यह extra reinforcement one A है जो यह cantilever person और यह slow person तक यह placing हो रहा है इसको मैं आपको site पे दिखा रहा हूं यह end diaphragm है दोस्तों इस end diaphragm के इस place में जो slow person जहां से start हो रहा है यहां से ले करके और इसके इस position तक यह reinforcement placing होगा यह यहां तक भी placing होगा क्योंकि यह 750 mm बाहर निकल रहा है तो वह expansion joint में आयेगा इसलिए इसको यहीं तक बनाया गया है इसके बाद से दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो staging arrangement चल रहा है यह 95-meter का RCC Continuous Vided Slab का staging arrangement है तो हमारे इस चनल को ज़्यदा से ज़्यदा like, share and subscribe करें जिससे की आने वाला यह video staging arrangement इस मेरे enforcement detail इसका concrete quantity सभी वीडियो आपको मिल सके मैंने 90-meter का अलड़ी बना करके यूटूब पे छोड़ दिया है आप उसको देख सकते हैं तो चलते हैं आप next बार मार्क पे उसके बाद से दोस्तों बार मार्क नमबर टू है 16 कड़ाया है 1.500 का spacing यह extra cantilever reinforcement है इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ यह cantilever person का है बार मार्क नमबर वन और दो दोनों के यह साथ में placing किया गया है यह deck top main bar हो गया इस deck top main bar के center center में इसका भी जो spacing है देड़ सो का ही है और यह यहां तक आ रहा है यह extra cantilever person का यह reinforcement है जो कि यह main bar के center center में इसको प्लेसिंग किया गया है as far spacing के नुशार and drawing के नुशार दोनों साइड में उसी तरह से बार मार्क नमबर 3 3A 456 यह 10 तक यह जितनी भी reinforcement है सारे deck slab का reinforcement है इसके जो बादका reinforcement है दस से लेकर के यह debiter और blister block तक सरा reinforcement schedule मैं आपको मैं अपने पहले वीडियो में बता चुका हूं उसको देखने से सारा concept clear हो जाएगा यह वीडियो देखने में कोई भी doubt है दोस्तो तो आप comment कर सकते हैं जिसे हमको मालूम चलेगा कि कौन सा points आपको नहीं समझ में आ रहा है वो point का दुबारा मैं वीडियो बना करके आपको दिखाऊंगा इसके साथ साथ अगर कोई भी समस्या है drawing से related या enforcement placing से related किसी में भी sofit slab में भी wave wall में या deck slab में इसका आप comment करके बता सकते हैं अगर यह वीडियो आच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ share कर दिजिए like कर दिजिए please धन्यवाद जय हिंद